जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। अकाउंटिंग गुरु में अकाउंटिंग इक्वेशन नाम का चैप्टर हम लोग पढ़ रहे थे और काफ़ी बेसिक चीज़ें हम लोगों ने पिछले लेक्चर में कंप्लीट की थी, जिसमें मैंने आपको बताया था कि आपका जो एसेट्स है वो आपके Liability और आपके कैपिटल के बराबर होगा, और एसेट्स क्या है, Liability क्या है, कैपिटल क्या है। साथ ही साथ कुछ ऐसे पॉइंट जिसमें मैंने आपको बताया था कि if assets is a increase then capital और a liability will also increase. ये जो कुछ फंडामेंटल इक्वेशन मैंने आपको बताए थे वो सब आपका प्रीवियस क्लास में आपको मैंने पूरा कंप्लीट करा दिया था। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट बनी है, उस प्लेलिस्ट को आप क्या कर सकते हैं, वहाँ से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। तो आज की क्लास बहुत स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज की क्लास में हम क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं। तो देखिए आपके सामने पहला क्वेश्चन है और क्वेश्चन को ज़रा ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि इसी क्वेश्चन को जब हम सॉल्व करेंगे सबसे पहले हम इसके इफ़ेक्ट को वहीं पे आपको सॉल्व करा देंगे, ठीक है। यानी आपकी एसेट्स पे क्या प्रभाव पड़ेगा, आपकी Liability के पे क्या प्रभाव पड़ेगा या आपके कैपिटल पे क्या प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। देखिए सबसे पहला पॉइंट कहता है कि आपने बिजनेस स्टार्ट किया पाँच लाख रुपए से। अगर आपने पाँच लाख रुपए से बिज़नेस स्टार्ट किया है तो इसका मतलब है भाई आप जो रिकॉर्डिंग करते हैं वो बिज़नेस की ही तो करते हैं। इसका मतलब है कि आपका पाँच लाख से कैश बैलेंस बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा? तो पाँच लाख से कैश बैलेंस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा एसेट साइड का। और अगर हम अपने दूसरे साइड की बात करें, दूसरा साइड यानी कौन, कैपिटल और Liability वाला, तो उस कैपिटल और Liability में क्या कौन सा आपका इफेक्ट करेगा, आपका कैपिटल इफेक्ट करेगा, यानी आपका कैपिटल पाँच लाख रुपए से बढ़ जाएगा। तो कैपिटल पाँच लाख रुपए से क्या होगा, बढ़ जाएगा। यानी पहला साइड में आपका कैश बढ़ेगा, दूसरे साइड में आपका क्या बढ़ेगा, कैपिटल बढ़ेगा। ठीक है, ध्यान देंगे। दूसरा पॉइंट कहता है आपका, ये पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरा पॉइंट कहता है कि परचेज गुड्स। अब अगर आपको याद हो तो मैंने आपको कल एक चीज़ बताई थी, how to identify transaction cash और अ क्रेडिट। तो जिन बच्चों को नहीं पता है कि ट्रांजैक्शन को हम कैसे पहचानें कि ये कैश है या क्रेडिट है, ज़रा ध्यान देंगे। बेटा मैं आपके सामने चार पॉइंट लिख रहा हूँ और ये चार पॉइंट एक जैसा ही रहेगा, बस थोड़ा सा उसमें अंतर रहेगा और आपको तुरंत पता चल जाएगा कि ये ट्रांजैक्शन आपका कैश है या ट्रांजैक्शन आपका क्या है, क्रेडिट है। ठीक है, जैसे सबसे पहला पॉइंट है, बेटा बेटा सौम्या ये वाला दरवाजा, ये वाला, ये वाला, वो वाला खोल के ये वाला बंद कर दो, हाँ थोड़ा बस बस बस, ठीक है, ध्यान दो, ध्यान देंगे आप।
कैसे पता करेंगे कि ट्रांजैक्शन आपका कैश है या क्रेडिट है? जैसे मैंने आपके सामने एक लिखा है गुड सोल्ड, ठीक है, good sold of rupees five thousand. दूसरा पॉइंट है आपका good sold of rupees five thousand for cash. तीसरा पॉइंट है आपका good sold of rupees five thousand for cash to Ram. फिर एक लास्ट है good sold of rupees five thousand to Ram. ध्यान दीजिए, सबसे बड़ी समस्या यही होती है कि हमें ये नहीं पता चलता कि ट्रांजैक्शन हमारा कैश में है या फिर क्या है आपका क्रेडिट में है। देखिए, जैसे अगर हम केस नंबर टू और थ्री की बात करें, यानी दूसरे और तीसरे पॉइंट की बात करें, तो यहाँ पे साफ-साफ आपका कैश मेंशन है, तो इसमें तो कोई कन्फ्यूज़न ही नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम आती किसमें है आपकी, पॉइंट नंबर वन में और पॉइंट नंबर फोर में, क्योंकि पॉइंट नंबर वन में यही नहीं पता है कि ट्रांजैक्शन कैश में है या किस में है आपका, क्रेडिट में है, ठीक है। और दूसरे वाले में भी यही नहीं पता चल रहा है कि ट्रांजैक्शन कैश में है या किस में है, क्रेडिट में है। तो इसके लिए एक सिंपल सा रूल समझो, अगर बेचने वाले या खरीदने वाले का नाम आपको दिया गया है, अगर वेंडर या फिर परचेज़र का नाम दिया गया हो किसी भी ट्रांजैक्शन में, तो आप उस ट्रांजैक्शन को क्रेडिट ट्रांजैक्शन मानेंगे। आप उस ट्रांजैक्शन को क्या मानेंगे, क्रेडिट ट्रांजैक्शन मानेंगे, जैसा पॉइंट नंबर फोर कहता है, ठीक है। और जिस ट्रांजैक्शन में ना तो वेंडर का नाम दिया हो, ना परचेजर का नाम दिया हो, ना ही कैश दिया हो, तो उस ट्रांजैक्शन को ऑलवेज क्या मानेंगे आप, कैश ट्रांजैक्शन मानेंगे। क्या मानेंगे आप, ऑलवेज कैश ट्रांजैक्शन मानेंगे। क्लियर हो गया इतनी बात। तो बस आपको ये याद रखना है, क्योंकि इसी में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है बच्चों को, क्योंकि देखो अगर आप क्रेडिट ट्रांजैक्शन को कैश ट्रांजैक्शन मान लेते हो तो इसका मतलब ये है कि आप अपने कैश को बढ़ा रहे हो, जबकि आपको बढ़ाना डेटर को था, कि आपको किसको बढ़ाना था, डेटर को बढ़ाना था, ठीक है। तो वहाँ पे गलती कर होने का आपका चांस होता है, ठीक है। चलो अब जैसे ये पॉइंट समझ में आ गया सबको ना। अब जैसे ये वाला पॉइंट है, जैसे यहाँ पे लिखा है पेड सैलरी, लेकिन अब ये नहीं पता चल रहा है कि आपने इसको कैश में पे किया या क्रेडिट में पे किया, नाम भी नहीं दिया है, तो हम इसे क्या मानेंगे, कैश ट्रांजैक्शन मानेंगे। जैसे यहाँ पे लिखा है गुड्स परचेज या परचेज गुड्स, अब ये भी नहीं पता चल रहा है कि ये कैश में है या क्रेडिट में है, या नाम भी नहीं दिया है, तो इसे क्या मानेंगे हम, कैश मानेंगे। क्लियर हो गया? चलो ओके, चलो आगे देखो। तो हम क्या बता रहे थे, Accounting Equation वाला कॉन्सेप्ट आपको समझा रहे थे, उसका आपको क्वेश्चन करा रहे थे। तो जैसा पहले मैंने आपसे कहा कि जब आप बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो आपका पाँच लाख रुपए से कैश इंक्रीज़ होगा और पाँच लाख रुपए से आपका कैपिटल क्या हो जाएगा, इंक्रीज़ हो जाएगा। ठीक है, अब दूसरा पॉइंट देखिए, कहता है good, uh, purchase goods. Purchase goods यानी इसका मतलब है कि आपने क्या किया होगा, कैश में सामान को खरीदा होगा। तो अगर आपने सामान को कैश में खरीदा होगा, इसका मतलब आपका कैश बैलेंस पच्चीस हज़ार से डिक्रीज़ होगा कि नहीं डिक्रीज़ होगा, डिक्रीज़ होगा। और साथ ही साथ पच्चीस हज़ार से आपका स्टॉक बैलेंस भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। पच्चीस हज़ार से आपका स्टॉक बैलेंस भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। और मैंने आपको कल की क्लास में बताया था कि अगर एक ही समय में एसेट्स बढ़ रही है और घट रही है तो आपके दूसरे साइड यानी कैपिटल और Liability पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, यानी यहाँ पे कोई भी इफेक्ट नहीं है, यानी नो इफेक्ट। क्लियर हो गया पॉइंट। तीसरा पॉइंट फिर कहता है पेड सैलरी। पेड सैलरी, तो पेड सैलरी का मतलब है कि कैश ट्रांजैक्शन ही हुआ होगा, तो आपका दस हज़ार रुपये से कैश बैलेंस क्या हो गया होगा, डिक्रीज़ हो गया होगा कि नहीं डिक्रीज़ हो गया होगा, डिक्रीज़ हो गया होगा। अब अगर आपको याद हो तो मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि अगर कोई भी एक्सपेंस इंक्रीज़ हो रहा है, अगर कोई भी क्या हो रहा है बेटा, एक्सपेंस इंक्रीज़ हो रहा है, तो इसका डायरेक्टली प्रभाव किस पे पड़ेगा, आपके कैपिटल पे पड़ेगा। डायरेक्टली प्रभाव आपके किस पे पड़ेगा, कैपिटल पे पड़ेगा। और अगर आपका कोई इनकम भी इंक्रीज़ हो रहा है तो इसका भी डायरेक्टली प्रभाव किस पे पड़ेगा, आपके कैपिटल पे पड़ेगा। यानी अगर प्रॉफिट हो रहा है तो हम कैपिटल में उसको क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। और अगर कोई लॉस हो रहा है या हमने कोई एक्सपेंस पे किया है तो हम उसे क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, उसके कैपिटल में से उसे क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है? तो इसका मतलब आपने यहाँ पे क्या किया है, सैलरी पे किया है। तो सैलरी अगर आपने पे किया है इसका मतलब ये आपके लिए एक्सपेंस है। तो अगर ये आपके लिए एक्सपेंस है, आपका कैश बैलेंस घट रहा है, एक साइड आपका कैश बैलेंस घट रहा है तो दूसरी साइड आपका कैपिटल बैलेंस भी दस हज़ार रुपये से हम इसे क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। क्या कर देंगे, हम इसे माइनस कर देंगे। ठीक है, चलो अगला पॉइंट देखते हैं। कहता है कि goods costing twenty thousand at profit of twenty five thousand on the cost. यानी आपने पच्चीस हज़ार का गुड्स, सॉरी बीस हज़ार का गुड्स, ठीक है, कितने, कितने का गुड्स बेटा, बीस हज़ार का गुड्स, इसको आपने पच्चीस परसेंट कॉस्ट पर बेच दिया।
पच्चीस परसेंट कॉस्ट पर बेच दिया, एबव कॉस्ट पे बेच दिया। अब जैसे मान लीजिए अगर हम इसको हंड्रेड मान लें, कॉस्ट को कितना मान लें, हंड्रेड मान लें, तो आपने इसको ट्वेंटी फाइव परसेंट पे बेचा है, यानी वन ट्वेंटी फाइव परसेंट पे बेचा होगा ना। आपने इसको कितने पे बेचा होगा, वन ट्वेंटी फाइव परसेंट पे बेचा होगा, सही है कि नहीं है? तो जब हम बीस हज़ार का एक सौ पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा आपका, पच्चीस हज़ार आ जाएगा। आप एक बार कैलकुलेट करके देख लीजिए, मैं कैलकुलेटर मेरा कहाँ है भाई, बीस हज़ार प्लस बीस हज़ार का एक सौ पच्चीस परसेंट, मेरा कैलकुलेटर नहीं चल रहा है क्या? कोई दूसरा कैलकुलेटर दो भाई ज़रा एक बार। हाँ आ गया, आ गया, एक सौ पच्चीस परसेंट, सॉरी, एक पच्चीस हज़ार रुपया, ठीक है बेटा। तो अब आप देखो, आपने बीस हज़ार का स्टॉक कितने में बेचा, पच्चीस हज़ार में बेचा, तो इसका मतलब आपके पास कैश कितना आया होगा, ये बताओ आप। आपके पास कैश कितना आया होगा, पच्चीस हज़ार, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं इसमें। अच्छा, आपके पास से स्टॉक कितना गया होगा, आपके पास से स्टॉक गया होगा कितना, बीस हज़ार। अभी भी देखो पाँच हज़ार का इफेक्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और मैंने क्या कहा था कि अगर इनकम होगी तो उसको भी कैपिटल में क्या करेंगे, जोड़ देंगे, और एक्सपेंस होगा तो उसको कैपिटल में क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। यानी जो डिफरेंस आ रहा है आपका पाँच हज़ार, वो आपके कैपिटल में जाके क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं ना? चलो फिर आगे पॉइंट देखिए, कहता है salary paid in advance, salary paid in advance, तो आपका कैश बैलेंस घटा होगा कि नहीं घटा होगा? सैल आपने सैलरी पे किया है एडवांस में तो आपका कैश बैलेंस क्या हुआ होगा, घटा होगा। लेकिन एक बात बताओ, अगर आप एक्सपेंस को एडवांस में पे कर देते हो तो वो आपके लिए क्या बन जाता है, एसेट्स बन जाता है कि नहीं बन जाता? आप ऐसे देखो कि देखो बेटा, अगर कोई एक्सपेंस है, ठीक है, और अगर वो आउटस्टैंडिंग है तो ये आपके लिए Liability का काम करेगा। ये आपके लिए किसका काम करेगा, Liability का। आउटस्टैंडिंग का मतलब क्या होता है, due but not paid. Due का मतलब क्या होता है कि आपको देना था लेकिन आपने पे नहीं किया। इसको नोट कर लीजिएगा, ड्यू बट नॉट पेड, ठीक है। और अगर इसी एक्सपेंस को आपने एडवांस में पे कर दिया, इसी एक्सपेंस को आपने क्या कर दिया बेटा, एडवांस पेड कर दिया, तो इसका मतलब ये आपका किसका काम करेगा, एसेट्स का काम करेगा। किसका काम करेगा बेटा, एसेट्स का काम करेगा। और इसकी डेफिनेशन क्या होगी sir, paid but not due. कई बार एक एक नंबर के सवाल आए हैं, what is prepaid expense, what is outstanding expense. ठीक है, तो दो पॉइंट आप यहाँ पे लिख सकते हो। दो पॉइंट क्या, जैसे अगर आपसे पूछा जाए कि what is the outstanding expense, तो आप डेफिनेशन लिख लीजिए, sir outstanding expense those expense which are due but not paid. ये हो गया पहला पॉइंट। दूसरा point, sir it is a treated as a liability of the organisation. और कौन सी Liability, मान लीजिए अगर आपसे डिटेल में कोई पूछे कि भाई कौन सी Liability, तो इसका सीधा आंसर होगा सर करंट Liability. कौन सी Liability? Current liability. और अगर एडवांस की बात करें हम, तो एसेट्स तो है paid but not due, sir it is a treated as a assets, लेकिन कौन सा asset sir? Current assets. Correct, correct answer क्या है आपका? Current assets. पॉइंट क्लियर हो गया? चलें आगे हम, चलिए आगे देखते हैं। तो ये तो बात हो गई एक्सपेंस की, थोड़ा सा इनकम को भी देख लेते हैं लगे हाथ, क्योंकि इसको भी आप जानते रहिए। अच्छा, मान लीजिए इनकम आपका एक्रूड है। देखो यहाँ पे एक शब्द आता है एक्रूड और एक शब्द आता है आउटस्टैंडिंग। अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर एक्रूड क्या इन एक्सपेंस हो सकता है या आउटस्टैंडिंग क्या इनकम हो सकता है। देखो इसका जो नेचर है दोनों का सेम ही है, बट प्रोनाउंसिएशन अलग-अलग है। Outstanding is always use for the liability. कारण क्या होता है, देखिए एक चीज़ जानिए, जो Liability होती है बेटा वो ड्यूटी होती है और उसको आपको पे करना ही करना पड़ता है, हर हालत में पे करना है। लेकिन जो आपकी एसेट्स होती है वो आप क्या कर सकते हो, एक तरीके से राइट है आपका। तो मैंने कहा Liability क्या है, ड्यूटी है, लेकिन एसेट्स क्या है, राइट है। राइट मतलब अधिकार, और अधिकार को आप छोड़ सकते हो लेकिन ड्यूटी को आप छोड़ नहीं सकते। समझ में आ गया? ड्यूटी को आप छोड़ नहीं सकते। यही कारण है कि हम ल-, एक्सपेंस को हमेशा यूज़ करेंगे किससे, आउटस्टैंडिंग शब्द से, और इनकम को किससे यूज़ करेंगे, आपके एक्रूड शब्द से, मतलब ड्यू बट नॉट रिसीव। और आप मिलना था आपको छोड़ दिया कि सर रहने दो ना दो, छोड़ सकते हो कि नहीं छोड़ सकते हो? छोड़ सकते हो। ये भी हो सकता है जैसे आप लोग खाना खाने गए, आपने बिल दिया, बिल आया पाँच सौ रुपया या बिल आया चार सौ दस रुप-, चार सौ नब्बे रुपया, आपने पाँच सौ का नोट दिया, सामने वाला आपको दस रुपया रिटर्न कर रहा है, आपने कहा कीप द चेंज, तो वो दस रुपया आपका क्या था, एसेट्स था या आपकी Liability थी?
एसेट्स था, इसीलिए आपने कहा कीप द चेंज। लेकिन अभी 490 के जगह 480 रुपया दो, बताओ सामने वाला मांग लेगा कि नहीं मांग लेगा? मांग लेगा कि सर 10 रुपया और दो। लेकिन हाँ, उसका मन है तो वो छोड़ सकता है, उसका मन है तो वो छोड़ सकता है, और अगर मन नहीं है तो आपसे ले लेगा और आपको देना पड़ेगा। क्लियर हो गया? ठीक है, तो आपका एक्रूड शब्द किसके लिए इस्तेमाल होता है? इनकम के लिए होता है, जिसका मीनिंग क्या होता है? ड्यू बट नॉट रिसीव। और ये आपके लिए बेटा किसका काम करेगा? करंट एसेट्स का काम करेगा। किसका काम करेगा बेटा? करंट एसेट्स का काम करेगा। ठीक है, अच्छा, क्या इनकम एडवांस भी हो सकती है? क्या इनकम एडवांस भी हो सकती है? हाँ भाई, क्यों नहीं हो सकती भाई। मान लीजिए कस्टमर आया, कस्टमर ने कहा सर ये 5000 रुपया लो, अभी दो, अ, दो दिन बाद हम आपसे सामान लेने लेकर जाएंगे। तो 2000 रुपया, 5000 रुपया जो उसने मेरे को एडवांस में दिया वो मेरे लिए क्या बन गई? एसेट्स बन गई या Liability बन गई? एक मिनट के लिए सोचो, एसेट्स बन गई या Liability बन गई? एसेट्स बनी या Liability बनी? जैसे मैं आपको बताता हूँ, मैं दुकान पे खड़ा था, ठीक है, एक बच्चा है, ठीक है, वो आया दुकान के पास, उसने दुकानदार से कहा कि भैया ये पर्ची है, सामान निकाल दो, मैं अभी आधे घंटे बाद आऊँगा। मैंने नहीं कहा, उस बच्चे ने कहा, ठीक है, उस बच्चे ने कहा दुकानदार से कि भैया ये पर्ची है, सामान निकाल दो, मैं आता हूँ आधे घंटे बाद। अच्छा, आधे घंटे बाद वो आया और उसने कहा भैया सामान निकालो। क्या दुकानदार उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है उस सामान को निकालने के लिए? हाँ? मान लो वो नहीं निकाला हो तो क्या ये जो बच्चा है इस दुकानदार के ऊपर क्लेम कर सकता है क्या? नहीं कर सकता, क्योंकि आपने अभी कोई ऑब्लिगेशन क्रिएट ही नहीं किया है। लेकिन हाँ, इस बच्चे ने तुरंत ही 5000 रुपया दे दिया और ये कहा कि भैया ये 5000 रुपया निकाल लीजिए, ये सामान अभी हम आधे घंटे बाद आके लेंगे। तो उस दुकानदार को अब निकालना पड़ेगा, और अगर उस दुकानदार ने नहीं निकाला तो सीधी सी बात है, अब आप उसके ऊपर क्या कर सकते हो, क्लेम कर सकते हो। यानी कहने का मतलब है कि अगर इनकम बेटा आपको एडवांस में मिल जाए, अगर इनकम आपको किस में मिल जाए, एडवांस में मिल जाए, तो इसका क्या होगा बेटा, रिसीव बट नॉट ड्यू। ये आपके लिए किसका काम करेगा बेटा, Liability का। और कौन सी Liability, करंट Liability। ठीक है बेटा, देखो यहाँ पे क्रॉस रिलेशन आपको देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पे आपको क्रॉस रिलेशन देखने को मिल रहा होगा, आउटस्टैंडिंग Liability और एडवांस इनकम। ठीक है।
और इसका ये देखो बेटा, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कोई दिक्कत तो नहीं है। तो आपको जब आप अकाउंटिंग इक्वेशन कर रहे हो या जब भी, भी आप बैलेंस शीट बना रहे हो तो आपको हर एक बारीकियों की परख होनी चाहिए, ठीक है। चलें आगे, हम सबका नोट हो गया है, चलो आगे देखते हैं। तो अब आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपने क्या किया कि सर सैलरी आपने एडवांस में पे कर दिया। तो सैलरी यानी आपके लिए क्या होगा, बिजनेस के लिए क्या होगा, एक्सपेंस ही तो होगा। तो अगर बिजनेस के लिए एक्सपेंस है तो इसका मतलब ये है कि सर बिजनेस की एसेट्स बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई, और कौन सी एसेट्स बढ़ी? अरे एडवांस सैलरी के रूप में एसेट्स क्या हो गई बेटा, बढ़ गई। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अच्छा, एक ही समय में एसेट्स बढ़ भी रही है और एक ही समय में एसेट्स घट भी रही है, क्या आपके कैपिटल वाले और Liability वाले पे कोई प्रभाव पड़ेगा? आंसर है नो सर। Point clear. आगे देखिए, कहता है कि आपने एक एडिशनल कैपिटल लगाया है। अच्छा, कैपिटल लगाता कौन है? ओनर ही तो लगाता है। तो ठीक है, अगर ओनर लगा रहा है तो इसका मतलब है बिजनेस का कैश बैलेंस क्या हो गया या बैंक बैलेंस क्या हो गया, बढ़ गया। और बिजनेस का कैश और बैंक बैलेंस बढ़ा, साथ ही साथ क्या बढ़ गया, कैपिटल बैलेंस भी क्या हो गया, बढ़ गया। क्लियर हो गया बेटा, कोई समस्या तो नहीं? चलो आगे देखते हैं। फिर कहता है कि आपने कंप्यूटर परचेज़ किया, आपने यानी बिजनेस ने कंप्यूटर परचेज़ किया, ठीक है। देखो एक चीज़ जानो, आप किसी भी एसेट्स को करंट एसेट्स या फिक्स एसेट्स कब कहोगे, सवाल ये उठता है। आप किसी भी एसेट्स को करंट एसेट्स या फिक्स एसेट्स कब कहोगे? अब आप कहोगे कि सर ज़मीन है, फर्नीचर है, बिल्डिंग है, तो ये तो फिक्स एसेट्स होती है। ये बचपन से हम लोगों को पढ़ाया जाता है, बचपन यानी इलेवेंथ से। कैश है, बैंक है, डेटर है, स्टॉक है, इस ये हमारे लिए करंट होता है, ये हम बचपन से रट्टा मार के पढ़ के आए हैं। जबकि बेटे आप छोटे से कॉन्सेप्ट पे आप अपने इस पॉइंट को क्लासीफाई कर सकते हो कि ये आपकी करंट एसेट्स है या आपकी क्या है, फिक्स एसेट्स है। कैसे, ध्यान से देखो, आपको सिर्फ और सिर्फ नेचर ऑफ बिजनेस को आइडेंटिफाई करना है। आपको सिर्फ और सिर्फ किसको आइडेंटिफाई करना है, नेचर ऑफ बिजनेस को आइडेंटिफाई करना है बस। और एक बार आपने नेचर ऑफ बिजनेस आइडेंटिफाई कर लिया, फिर आप गलती ही नहीं करोगे कि ये एसेट्स आपकी करंट है या ये एसेट्स आपकी क्या है, फिक्स है। एग्जाम्पल से समझाता हूँ। जैसे मैंने बेटा यहाँ पे लैंड लिखा, यहाँ पे बिल्डिंग लिखा, यहाँ पे मैंने फर्नीचर लिखा, ठीक है। अब आपकी नज़रों में सर ये फिक्स फिक्स दिख रहा होगा, लेकिन सोचो अगर मैं प्रॉपर्टी डीलर होता, अगर मैं क्या होता, प्रॉपर्टी डीलर होता, तो क्या अभी भी ज़मीन मेरे लिए फिक्स एसेट्स होती?
करंट हो जाती ना। मैंने क्या आइडेंटिफाई किया? नेचर ऑफ बिजनेस। मैंने क्या आइडेंटिफाई किया? नेचर ऑफ बिजनेस। समझ में आया? तो आप नेचर ऑफ बिजनेस आइडेंटिफाई कर लो, ऑटोमेटिक पता चल जाएगा कि आपकी करंट है या फिर आपकी क्या है, फिक्स एसेट्स है। ठीक है, जैसे मैं आ, क्या कहते हैं, मैं एक इलेक्ट्रॉनिक की मेरी शॉप है, इलेक्ट्रॉनिक की मेरी क्या है, शॉप है। बेटा मैंने फ्रिज खरीदा, मैंने एसी खरीदा, मैंने पंखा खरीदा, ये मेरे लिए फिक्स होगा या करंट होगा? ऑब्वियसली करंट होगा सर, ऑब्वियसली क्या होगा, करंट होगा। लेकिन अगर मेरी शॉप स्टेशनरी की है, तो अब मैं यही चीज़ फिर से खरीद रहा हूँ, तो फिर ये अब मेरे लिए क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा। समझ में आया? ठीक है। अब जैसे इन्होंने भाई साहब ने क्या ख़रीदा है, कंप्यूटर ख़रीदा है, लेकिन हमको ये नहीं पता चल रहा है इनका नेचर ऑफ बिजनेस क्या है। जब ना पता चले कि नेचर ऑफ बिजनेस क्या है, तो ऑलवेज मान, मान लीजिए कि ये क्या है, फिक्स है। ऑलवेज मानिए कि क्या है, ये फिक्स है। तो इसका मतलब है ये जो आपकी कंप्यूटर आया है ये कैश में ही आया होगा, आपका कैश क्या होगा, घटेगा। अरे भाई रुक जाओ, हो जाता है। आपका कैश बैलेंस क्या हो जाएगा, घट जाएगा, और आपका कंप्यूटर यानी फिक्स एसेट्स ये क्या हो जाएगी बेटा, बढ़ जाएगी। क्या कैपिटल और Liability पे कोई प्रभाव पड़ा? आंसर है नो सर। पॉइंट क्लियर हो गया? चलो आगे देखेंगे। एक लास्ट पॉइंट है। अब कहता है deposit bank, deposit fifty thousand into the bank, deposit fifty thousand into the bank. एक चीज़ सुनो ध्यान से, जब भी भी बेटा कैश और बैंक दोनों एक साथ आ जाए, दोनों एक साथ आ जाए, वो वाली पिक्चर देखे हो कि नहीं देखे हो? हम साथ साथ हैं, जन्मों के साथी, हम साथ साथ हैं। तो ठीक है, जब कैश और बैंक दोनों ये गाना गाने लगे कि हम साथ साथ हैं, तो ये मान के चलना वो हैं काउंट्रा, वो हैं क्या बेटा, काउंट्रा। ठीक है बेटा, क्लियर हो गया बेटा? बचपन में आप लोगों ने काउंट्रा नाम का गेम भी खेला होगा, कभी खेला है? अच्छा कोई बात नहीं। लूडो खेला है? लूडो, लूडो खेला है, ठीक है, चलो ठीक है। चलो आओ देखो, तो काउंट्रा क्या होता है, काउंट्रा एंट्री क्या होती है बेटा, जहाँ पे कैश और बैंक दोनों एक साथ आ जाएं। अच्छा मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि अभी एक एग्ज़ाम हुआ था, आ, क्या कहते हैं, बिहार स्टेट का एग्ज़ाम हुआ था, दो नंबर का सवाल आया था, what is the contra entry. भाई साहब कोई दे ही नहीं पाया काउंट्रा एंट्री क्या होती है।
मैं काहे नहीं दे पाऊँगा बेटा। ठीक है, एक बच्चा पेपर देने के बाद मुझसे पूछ रहा है कि सर बताओ काउंटर एंट्री क्या होती है। मैंने कहा भाई मुझे नहीं पता। कह रहे सर जब आपको नहीं पता तो हमें कैसे पता। हम कहे एक काम करो लेक्चर नंबर एट जाके पढ़ लेना, वहाँ बताया है काउंटर एंट्री क्या होती है। तो ये चीज़ आप देखो, देखो जब आप अभी आप ग्रेजुएशन में हो तो इन सब छोटी-छोटी चीज़ों पे आप भले ही कहो कि हंस के टाल दो, लेकिन जैसे ही आप कभी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में जाओगे, commerce के कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में जाओगे, ये छोटे-छोटे क्वेश्चंस आपके लिए सरदर्द क्रिएट कर देंगे। आपको पता भी नहीं चलेगा कि आउटस्टैंडिंग और अक्रूड में अंतर क्या होता है। आप भूल जाओगे कि काउंटर एंट्री क्या होती है। तो इसीलिए इन सब चीज़ों को बहुत बारीकी से समझो। क्लियर हो रहा है? चलो, तो मैंने क्या कहा कि जहाँ पे कैश और बैंक दोनों एक साथ आ जाएं उस एंट्री को क्या कहते हैं हम, काउंट्रा कहते हैं। सवाल ये उठता है कि सर कब साथ साथ आते हैं? तो देखो दो ये सिचुएशन में साथ साथ आते हैं। पहला cash deposit into bank, cash deposit into bank, और दूसरा कैश विड्रॉ फ्रॉम बैंक। ठीक है बेटा, दो ही सिचुएशन में ये साथ साथ आते हैं। पहली पहली सिचुएशन क्या है, जमा करते हैं जब हम और जब हम निकालते हैं। अब कुछ बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा कि सर एक बात बताओ, जमा करने के लिए क्या हमें बैंक जाना पड़ेगा या एटीएम में ही जाके जमा कर दिए तो वो भी काउंट्रा होगा? अरे भाई आपको जमा करना है, आपके पास से हार्ड कैश जाए या आपके पास से हार्ड कैश आए, काउंट्रा कहलाएगा। क्लियर हो गया? जैसे अभी तो एक नॉर्मल सी एंट्री मैं आपसे पूछता हूँ, जैसे लिखा है cash deposit from ATM machine, ये भी एक तरीके से काउंट्रा ही तो है। आपने आजकल तो मशीन आने लगी है ना, बैंक जाने की आपको ज़रूरत ही नहीं है। अब एटीएम मशीन में ही पैसा डालो, वो आपके Account में क्या कर देता है, डिपॉजिट कर देता है। वो भी एक तरीके से क्या है, काउंट्रा एंट्री ही है बेटा। ठीक है, क्लियर हो गया। तो अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, कैश आपने डिपॉजिट किया है बैंक में, तो आपका कैश बैलेंस क्या हो जाएगा, घट जाएगा, और आपका बैंक बैलेंस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और कैपिटल और Liability पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा, सवाल हो जाएगा। अच्छा हो ही गया है। चलो दूसरा क्वेश्चन। हम्म, एक सेकेंड, एक सेकेंड, क्या? हाँ, एक बच्चे का सवाल है सर लूडो और काउंट्रा का क्या रिलेशन है, बता देता हूँ बेटा। आपको याद हो लूडो में ऐसे ऐसे चार खाने होते हैं, है ना, लाल पीले नीले हरे। आपको याद हो जब चार लोग दो पार्टी में खेलते हैं ग्रुप बना के, होता है ना, वैसे लाल वाला अगर पीले वाले पे आ गया तो काट देगा, लेकिन अगर साथ साथ हो गया तो एक दूसरे के ऊपर चलते चल के चले जाते हैं ना। ये रिलेशन है बस।
ठीक है, मुझे सजग भी रहना पड़ेगा, <laughs> कोई भी सवाल पूछने से पहले एक बार बोलना पड़ेगा उसका आंसर। <laughs> चलो ठीक है, ये हो गया था दूसरा वाला, ठीक है, चलो इसको करा देते हैं, चलो इसको करा देते हैं, ठीक है। देखो नहीं बेटा, ऐसे नहीं बोलते, बोलते ऐसे हैं कि जाकी रही भावना जैसी, ठीक है। जैसे मुझे घर में अगर कोई कहता है बुरा तो मैं वही कहता हूँ कि जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन। चलो आओ देखो, देखो, अ, अकाउंटिंग इक्वे-, अ, अकाउंटिंग इक्वेशन करने के लिए आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कराते हैं। बाकायदे एक फॉर्मेट बनाना है, यहाँ पे क्या लिखना है, ट्रांजैक्शन लिखना है, ये हो गया आपका एसेट्स। अच्छा, एसेट्स का कॉलम बड़ा रखना है, ये हो गया आपका कैपिटल प्लस Liability. देखो बेटा एक चीज़ जानो, जीवन में एक बात याद रखना कि आपकी जो लैंग्वेज है ना वो बहुत मैटर करती है। हमारी मम्मी कहती हैं कि जो ज़ुबान होती है वो आपको पान भी खिला सकती है और गाली भी खिला सकती है, तो डिपेंड करता है कि आप क्या खाना चाहते हैं। तो मीठा पान खाने के लिए बेटा मीठा बोलना पड़ेगा। चलिए आओ बेटा ध्यान देंगे। देखिए पहला पॉइंट कहता है आपका, ध्यान दो बेटे, पहला पॉइंट कहता है कि आपने बिजनेस स्टार्ट किया है और बिजनेस स्टार्ट किया आपने क्या है, 2 लाख रुपया कैश लगाकर और 50,000 रुपया ज़मीन खरीद कर। तो मैंने आपको ब-, याद हो तो मैंने आपको बताया था कि बिजनेसमैन के द्वारा जो भी कुछ लगाया जाता है वो सब कैपिटल होता है। और 3 चीज़ें मैंने आपको बताई थी कैपिटल के लिए। पहला क्या होता है, कैश होता है, एसेट्स होता है, काइंड होता है। यानी अगर हम कैश की बात करें, ध्यान दो, तो हमारा कैश 2 लाख रुपए से बढ़ेगा, हम लैंड की बात करें तो दो लाख रुपए से हमारा लैंड बढ़ेगा, सॉरी पचास हज़ार रुपये से। और जब हम कैपिटल की बात करें बेटा तो कैपिटल भी हमारा कितने से बढ़ेगा? दो लाख पचास हज़ार से हमारा कैपिटल भी क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। क्लियर हो गया ना? तो हमने यहाँ पे लिखा पहला point, business started, business started. यहाँ पे आप अपना देखो ये कॉलम, इस कॉलम में आपको क्या लिखना है, यहाँ पे इक्वेशन लिखना है। इक्वेशन में सबसे पहले क्या नाम आएगा? कैश का। कैश कितना है? दो लाख से, प्लस लैंड है आपका कितने से बेटा? पचास हज़ार से, ठीक है बेटा। और इधर आपका क्या हो जाएगा? कैपिटल। मैं इसको थोड़ा सा दूर लिखता हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है कि लाइन मुझे बढ़ानी पड़ेगी। हम्म, ये हो जाएगा आपका कैपिटल प्लस Liability. अच्छा, जिनका कॉपी बेटा, जिनको लगता है कि सर हमारा नहीं आएगा, वो कॉपी को ऐसे कर ले, आप आ जाएगा, ठीक है। इधर आपका क्या हो जाएगा बेटा? कैपिटल बढ़ जाएगा ना। कैपिटल आपने कितने रुपए से बढ़ा दिया? दो लाख पचास हज़ार से। हर ट्रांजैक्शन को, हर, हर ट्रांजैक्शन को आपको क्या करना है? इंड करना है और हर ट्रांजैक्शन को ओपन भी करना है। जैसे यहाँ पे अब कैश का बैलेंस कितना लिखा जाएगा आपका? दो लाख प्लस ज़मीन का पचास हज़ार और इधर कैपिटल का आपका कितना? दो लाख पचास हज़ार। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। दूसरा पॉइंट देखेंगे। दूसरा पॉइंट कहता है कि आपने एक मशीन ख-, आ, ये क्या है, मैं आ, बेटा इसको काट के स्टॉक लिखो। आपने क्या किया कि स्टॉक खरीदा है अस्सी हज़ार रुपये का। अस्सी हज़ार का स्टॉक खरीदा, यानी आपके पास से कैश बढ़ा कि घटा? घटा ना। आपका कैश क्या हो जाएगा? घट जाएगा। कैश घटा हमारा सर अस्सी हज़ार से, और हमारा स्टॉक क्या हो जाएगा बेटा? बढ़ जाएगा। पक्का ना, कोई दिक्कत तो नहीं? ठीक है, चलो आओ देखो। गुड्स परचेज, गुड्स परचेज, कैश आपका घटा है, कितने से घटा है बेटा? अस्सी हज़ार से। देखो जो चीज़ आपको माइनस करनी रहती है बाबू, उसको आप किस में लिखना है? ब्रैकेट में लिखना है। ब्रैकेट में रेड पेन से लिख दे रहा हूँ। अच्छा, क्या ज़मीन पे कोई प्रभाव पड़ा? क्या ज़मीन पे कोई प्रभाव पड़ा? नो सर। लेकिन हाँ सर, स्टॉक हमारा बढ़ गया, तो एक और नई एसेट्स हमारे पास आ गई और उसका नाम क्या है? स्टॉक। कितने से? अस्सी हज़ार से। और एक ही समय में एसेट्स बढ़ रही है, घट रही है, क्या कैपिटल और Liability पे कोई प्रभाव पड़ेगा? आंसर है नो सर, Liability भी अभी भी ज़ीरो ज़ीरो है। ठीक है, चलो ठीक, चलो क्लोज करो आप। यहाँ कितना आ जाएगा? एक लाख बीस हज़ार प्लस पचास हज़ार और प्लस आपका कितना? अस्सी हज़ार रुपया। इधर कितना हो जाएगा बेटा? दो लाख पचास हज़ार रुपया। और Liability के नाम पे अभी भी ज़ीरो है। ठीक है, फिर कहता है कैश सेल, कैश सेल। ठीक है, अब देखो कैश सेल यानी आपके पास कैश आया होगा और आपके पास क्या होगा बेटा? स्टॉक गया होगा। आपके पास स्टॉक क्या होगा? गया होगा। अब यहाँ पे आपके मन में सवाल ये उठ रहा होगा कि सर आपने कैश बेचा, सामान बेचा, उसका प्रॉफिट और लॉस तो कुछ दिया ही नहीं है। तो बेटा अगर क्वेश्चन में नहीं दिया है तो आपको सर पाल, सर दर्द पालने की ज़रूरत ही नहीं है ना। जितना है उतना उतारो, क्यों अलग से आप लोग सेक चिल्ली बने पड़े हो। ठीक है, जितना है उतना करो ना, क्या दिक्कत है। चलो आओ देखो, सबसे बड़ी समस्या यही होती है कि हम क्वेश्चन करते समय पर्सनल हो जाते हैं कि सर इसके साथ ऐसा क्यों, अरे हमें क्या पता क्यों। कैश सेल, चलो बताओ, यहाँ पे कैश बढ़ जाएगा बेटा, पच्चीस हज़ार से कैश बढ़ गया, और स्टॉक कितने से घटेगा बेटा? ज़मीन पे कोई प्रभाव नहीं, लेकिन स्टॉक पे पच्चीस हज़ार से रिडक्शन आ जाएगा, घटा दिएंगे हम, घटाओ। Liability और इस पे कोई प्रभाव नहीं सर, अभी भी जीरो जीरो। यहाँ बेटा कितना आ जाएगा? एक लाख, एक लाख पैंतालीस हज़ार प्लस पचास हज़ार प्लस पचपन हज़ार, कोई दिक्कत तो नहीं ना। और यहाँ पे दो लाख पचास हज़ार, यहाँ पे भी ज़ीरो। तो हमने पहला, दूसरा, तीसरा कर लिया। अब चौथा कहता है कि आपने गुड्स बाय किया है, brought goods on a credit from the Salman of worth rupees पचास हज़ार। देखो ध्यान से, आपने उधार में सामान खरीदा। जब आपने उधार में सामान खरीदा तो क्या आपके कैश पे कोई प्रभाव पड़ा? क्या आपके पास लैंड पे कोई प्रभाव पड़ा? स्टॉक पे कोई प्रभाव पड़ा? हाँ सर, स्टॉक बढ़ा, स्टॉक बढ़ा और उधार में किया है सर।
उधार में खरीदा है, इसका मतलब है सर भविष्य में पेमेंट करना पड़ेगा। तो भविष्य में पेमेंट करने का मतलब ये है कि आपका देखो बेटा स्टॉक भी बढ़ रहा है और आपकी Liability भी बढ़ रही है। आपकी क्या बढ़ रही है? Liability. और उस Liability को हम बड़े प्यार से क्रेडिटर कहते हैं, याद है? तो मैं आपको, मैंने आपको शायद लेक्चर नंबर 3 या 4 में डेटर और क्रेडिटर के बारे में बताया है, बताया कि नहीं बताया है? बताया है। चलो आओ देखते हैं। यहाँ देखेंगे गुड्स परचेज ऑन क्रेडिट, तो कैश पे कोई प्रभाव हमारा नहीं पड़ा, ज़ीरो। ज़मीन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा। स्टॉक सर हमारा बढ़ा कितने से? पचास हज़ार से, है ना। और आपका कैपिटल कोई प्रभाव नहीं पड़ा, लेकिन हाँ पचास हज़ार से हमारी Liability बढ़ गई और इस Liability को हम बड़े प्यार से क्या नाम देंगे? क्रेडिटर का। बेटा दिक्कत तो नहीं ना? चलो अब एक काम करो, जल्दी से फिर से इसका क्या पता करो, बैलेंस। बेटा यहाँ कितना आएगा पहले वाले में? एक लाख पैंतालीस हज़ार प्लस पचास हज़ार, एक लाख पाँच हज़ार, और यहाँ पे कितना? दो लाख पचास हज़ार। ये देखो पचास हज़ार से Liability भी बढ़ गई। बेटा दिक्कत तो नहीं इतने में? चलो आगे बढ़ते हैं। देखो अगला पॉइंट क्या कहता है, ये हो गया सलमान वाला। फिर कहता है sale on account of the Ali Raza. Sale कर दिया आपने, सामान बेच दिया अली रजा को। सवाल ये उठता है कि कैश है या क्रेडिट है? सवाल ये उठता है कि कैश है या क्रेडिट है? क्रेडिट है कि सर आइडेंटिफाई कुछ नहीं है, तो फलाने का नाम दिया है, फलाने का नाम दिया, इसका मतलब कैश पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। स्टॉक पे कोई प्रभाव पड़ेगा? ऑब्वियसली स्टॉक घटेगा और साथ ही साथ आपका डेटर क्या बढ़ेगा बेटा? डेटर बढ़ेगा। क्लियर हो गया बेटा? आपका यहाँ से स्टॉक डेटर बढ़ जाएगा और स्टॉक क्या हो जाएगा? घट जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं ना बेटा? चलो आप घटाओ। Good sold on credit, good sold on a credit, ठीक है।
ठीक है, goods sold on a credit. तो आपके इस कैश पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, आपके ज़मीन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, लेकिन हाँ आपके स्टॉक पे प्रभाव पड़ा, यानी आपका स्टॉक क्या हो गया, बारह हज़ार से घट जाएगा और इधर आपका बेटा डेटर क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। डेटर बेटा कितना बढ़ेगा, प्लस डेट जैसे बेटा बारह हज़ार से, ठीक है। तो जो माइनस करना है उसको ब्रैकेट में कर दीजिए, ठीक है। चलो बैलेंस देखते हैं इसका आप। अब यहाँ पे बैलेंस कितना आएगा बेटा, एक लाख पैंतालीस हज़ार प्लस पचास हज़ार plus ninety three thousand plus twelve thousand. यहाँ पे टू लाख, इस पर कोई प्रभाव ही नहीं पड़ा, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड और इधर आपका फिफ्टी थाउजेंड। क्लियर हो गया बेटा? चलो आगे देखते हैं। फिर कहता है कि परचेज फर्नीचर वैल्यू ऑफ पाँच हज़ार फॉर द कैश, यानी आपने फर्नीचर खरीदा है पाँच हज़ार का, वो भी कैश में। इसका मतलब आपके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा ये बताओ। हाँ, परचेज फर्नीचर फॉर कैश, आपके कैश पे प्रभाव ये पड़ेगा कि आपका कैश क्या हो जाएगा, पाँच हज़ार रुपये से माइनस हो जाएगा। आपका कैश पाँच हज़ार रुपये से माइनस हो जाएगा। आपके लैंड पे कोई प्रभाव पड़ेगा? No sir. आपके स्टॉक पे कोई प्रभाव? No sir. आपके डेटर पे कोई प्रभाव? No sir. लेकिन हाँ, आपका फर्नीचर बढ़ेगा तो ऊपर आप फर्नीचर लिखें, ठीक है। फर्नीचर कितने रुपए से बाबू? पाँच हज़ार से। अच्छा, आपके कैपिटल और Liability पे कोई प्रभाव? नो सर, ठीक है। समझ में आ रहा है? चलो अब बैलेंस निकालेंगे। इधर कितना आ जाएगा आपका, एक लाख चालीस हज़ार प्लस पचास हज़ार प्लस तिरानबे हज़ार प्लस बारह हज़ार प्लस पाँच हज़ार प्लस दो लाख पचास हज़ार और प्लस आपका पचास हज़ार। जगह ख़त्म हो गई हमारी तो। आगे देखेंगे कुछ है क्या? है बहुत कुछ है। कहता है receive cash from Ali Raza. अब देखो अली रज़ा आपके क्या थे? डेटर थे ना, उनसे पैसा मिल गया है। कितना पैसा मिला है? दस हज़ार। अच्छा कितना मिलना था उनसे? बारह हज़ार। लेकिन अभी भी दो हज़ार बचा होगा ना। अब लेकिन दो हज़ार, जरा देखो पहले, cash receive, cash receive from Ali र-, क्या है, अली रज़ा, ठीक है। तो ये हो गए हमारे डेटर। कितना रुपया मिला है बेटा? दस हज़ार। तो हमारा दस हज़ार से बैलेंस बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो बढ़ेगा सर। ज़मीन पे कोई प्रभाव नहीं सर, स्टॉक पे कोई प्रभाव नहीं सर। लेकिन हाँ, अब देखो जो एसेट्स बारह हज़ार की थी अब वो कितने की हो गई है कि दस हज़ार हमें घटाना पड़ेगा ना। दस हज़ार क्या करना पड़ेगा? घटाना पड़ेगा, हाँ या ना? और फिर अच्छा, फर्नीचर पे कोई प्रभाव पड़ा बेटा? फर्नीचर पे कोई इफेक्ट पड़ा? नो सर। अच्छा, कैपिटल पे कोई भी इफेक्ट पड़ा? है, कैपिटल पे कोई इफेक्ट पड़ा? आंसर है नो सर। Liability पे कोई इफेक्ट पड़ा? आंसर है नो सर। देखो ना, एक ही समय में दस हज़ार बढ़ रहा है और एक ही समय में दस हज़ार क्या हो रहा है? घट रहा है। ठीक है बेटा, जरा बैलेंस बताएंगे। एक लाख पचास हज़ार प्लस पचास हज़ार प्लस तिरानबे हज़ार। अच्छा, यहाँ पे कितना आएगा बैलेंस? दो हज़ार प्लस पाँच हज़ार। समझ में आया? यहाँ कितना बेटा? दो लाख पचास हज़ार और यहाँ कितना आपका पचास हज़ार। ठीक, क्लियर हो गया। चलो आगे देखते हैं। फिर अगला पॉइंट क्या कहता है बेटा? कहता है return defective furniture worth rupees पंद्रह सौ। Return defective furniture. सवाल ये उठता है कि ये जो आपने फर्नीचर खरीदा था, कैश में खरीदा था या क्रेडिट में खरीदा था? देखो एक चीज़ जानो, अगर कैश में खरीदा, ऐसे सपोज करो वो जो भैया थे जो सामान लेने आए थे, कहाँ हैं वो? कहीं कहीं बने थे ना, अच्छा गायब हो गए, नहीं गायब हो गए, चलो जो भैया थे, अरे जो, अ, ग-, आए कहे आधा घंटा बाद सामान लेने आएंगे, नमवा क्या है, नमवा क्या है, नमवा क्या है?
चलो। उसका नाम था सालू, ठीक है, सानू, सानू, सालू नहीं, सानू मान लेते हैं। तो अब, अब एक बात बताओ, अगर मान लीजिए उस सानू ने सामान पैसे दे के खरीदा है, आंसू, वाशु, तो वाशु भैया ने सामान, अ, नगद में अगर ख़रीदा और सामान अगर ख़राब हो जाए, मान लीजिए वो घर लेकर आए और घर पे उनकी बड़ी बहन उनको देख ले और सामान में कोई डिफेक्ट आ जाए, वाशु को दो तीन झापड़ मार के जो सामान वापस करके आ, तो वाशु गया सामान वापस करने, तो जब सामान वापस करेगा तो बदले में क्या लेगा? पैसा लेगा। बस यही आपको याद रखना है कि अगर आप सामान रिटर्न कर रहे हो तो आप पहले ये देखो कि आपने उसको कैश में ख़रीदा था या क्रेडिट में ख़रीदा था, क्योंकि अगर आपने कैश में ख़रीदा था तो आपको कैश मिलेगा, और अगर आपने क्रेडिट में ख़रीदा था तो इसका मतलब आपकी Liability घटेगी, पैसा नहीं मिलेगा, पैसा नहीं मिलेगा। ये मत सोच लेना कि पैसा पा जाओगे, Liability घटेगी। जैसे अगर हम क्रेडिटर की बात करें तो क्रेडिटर में अगर आप देखो यहाँ पे गुड्स हमने जो परचेज़ किया था, ये वाला, ये वाला, अगर सोचो यही गुड्स हम रिटर्न करें, मान लीजिए कितने का गुड्स था, पचास हज़ार का, हम बीस हज़ार का रिटर्न कर दें तो बीस हज़ार से स्टॉक घट जाएगा और बीस हज़ार से हमारी Liability भी उधर से क्या हो जाएगी, घट जाएगी। लेकिन फिलहाल हम यहाँ पे क्या वापस कर रहे हैं, फर्नीचर वापस कर रहे हैं। और फर्नीचर कहाँ है हमारा, कै पैसे का है, ये रहा ना फर्नीचर हमारा, ये रहा फर्नीचर, कितने का था, पाँच हज़ार का, और हम कितना वापस कर रहे हैं, बारह सौ, तो यानी पाँच हज़-, प-, बारह सौ तक, पंद्रह सौ तक, पंद्रह सौ, तो पंद्रह सौ से हमारा फर्नीचर का वैल्यू रिड्यूस होगा और हमारा पंद्रह सौ से कैश क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कॉन्सेप्ट समझ में आ गया? यहाँ पे लिखेंगे फर्नीचर रिटर्न, फर्नीचर रिटर्न, ठीक है। अब देखो पाँच, अ, पंद्रह सौ रुपया आपका कैश क्या हो जाएगा, मिल जाएगा आपको। ज़मीन पे कोई प्रभाव, स्टॉक पे, डेटर पे पंद्रह सौ से यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये घट जाएगा। बेटा समझ में आया कि नहीं आया? अच्छा, इसका कोई, अ, कैपिटल और Liability पे कोई प्रभाव पड़ेगा क्या? आंसर है नहीं सर, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। बेटा बैलेंस बताएंगे यहाँ पे, पंद-, एक लाख पचास हज़ार, एक लाख इक्यावन हज़ार पाँच सौ, एक लाख इक्यावन हज़ार पाँच सौ प्लस पचास हज़ार, प्लस तिरानवे थाउजेंड, है ना, नाइन्टी थ्री हज़ार। और यहाँ पे बेटा कितना आ जाएगा? अरे पैंतीस सौ। माना मेरी मैथ कमज़ोर है बेटा, मैंने भी फर्नीचर ही लिखा है। आओ देखो, <laughs> चल हो जाता है। चलो देखो फर्नीचर हो गया मेरा। उसके बाद अगला देखो, कहता है पेड वेजेस वन थाउजेंड, ध्यान दो इसको समझो। कहता है paid wages one thousand, rent two thousand, electricity bill पंद्रह सौ। घटेगा तो कैसी, घटेगा तो कैसी, है ना एक्सपेंस, है ना लॉस, तो इसका प्रभाव किस पे पड़ेगा? कैपिटल पे ना, किस पे पड़ जाएगा? कैपिटल पे। जोड़ लो इकट्ठे, कितना है एक हज़ार प्लस दो हज़ार और प्लस कितना पंद्रह सौ, कितना आ जाएगा बेटा? पैंतालीस सौ। यानी पैंतालीस सौ से आपका कैश घटेगा और पैंतालीस सौ से आपका कैपिटल क्या हो जाएगा, घट जाएगा। आप यहाँ पे लिखो पेड एक्सपेंस, पेड एक्सपेंस। बेटा यहाँ से हमने अपना कैश घटा दिया। अब कुछ बच्चों के मन में आ रहा होगा कि सर अलग-अलग घटाओ, अलग-अलग घटाओ। देखो अलग-अलग घटाना है तो अलग-अलग घटाओ, मना नहीं है, लेकिन बस ये है कि आपकी वर्किंग बढ़ जाएगी, होगा थोड़ो ना। और अगर सर हम ऐसे कर दें तो क्या हमारा आंसर सही रहेगा? हंड्रेड परसेंट रहेगा सही, कौन गलत करेगा आपका आंसर? जैसे तुम लोग कभी बफर सिस्टम में खाए हो तो एक ही प्लेट में सब रहता है ना, रसगुल्ला भी, पापड़ भी, चावल भी, ठीक है। देखो कहना, कहना बड़ा आसान होता है, लेकिन रियलिटी हम जानते हैं। लोग, लो, नहीं, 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 लोग, लोग भले, लोग भले कहें कि sir I am so sophisticated, I am use कटोरिया, लॉट्स ऑफ कटोरिया इन वन प्लेट, लेकिन जब नहीं मिलता ना, अरे मैं आपको बताऊं, यही अपने, अ, एक कौन सा वो जो, अ, मोहल्ला है, नाम नहीं याद आ रहा है मुझे, वहाँ पे दस बारह, हैं? नहीं नहीं वो नहीं नहीं, जहाँ पे वो दस बारह मैरिज लॉन एक साथ हैं, हाँ मगौरिया। मैं आपको बताऊं, वहाँ पे जब मैं गया, एक ठो साथ एक ठो विनायक, अ, करके है भाई साहब, वहाँ भ-, वो, वो नान, नान के लिए लोग लाइन लगा के खड़े थे। खड़े क्या थे, एक सब ऐसे भेड़िया चाल में खड़े थे। जैसे नान आई, आदमी बेचारे पीछे थे, औरतें कूद पड़ी। <laughs> <laughs> औरतें कूद पड़ी। हमने कहा भाग चलो यहाँ से, यहाँ अपना ठिकाना नहीं है। पूड़ी क्या, वहाँ कुछ जो बचा कुचा था वो हम खा लिए। हाँ बेटा कितना आएगा? देखो यहाँ आएगा एक लाख सैंतालीस हज़ार, ये फाइनल बैलेंस है, प्लस पचास हज़ार प्लस तिरानवे हज़ार प्लस दो हज़ार प्लस पैंतीस सौ। इधर बाबू कितना आएगा? दो लाख, दो लाख पैंतालीस हज़ार पाँच सौ, और इधर कितना आएगा? पचास हज़ार। ठीक है, बात समझ में आ गई। अच्छा एक चीज़ और जानो, ये तो हो गया स्टेटमेंट फॉर्म। कभी कभी आपसे कहेगा कि आप ड्राफ्ट द बैलेंस शीट, आपसे कहेगा ड्राफ्ट द बैलेंस शीट, तो आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे ही बैलेंस शीट का फॉर्मेट बनाना, बड़े प्यार से मुस्कुराते हुए बैलेंस शीट का फॉर्मेट बनाना, और एसेट साइड में जो जो आपको दिख रहा है, जैसे आपने लिखा कैश कितना, एक लाख सैंतालीस हज़ार, फिर क्या था ये ज़मीन लैंड कितना, पचास हज़ार, फिर क्या था स्टॉक तिरानवे हज़ार, फिर डेटर ठीक है कितना बाबू, दो हज़ार, फिर आ गया फर्नीचर पैंतीस सौ, ठीक है बेटा, और फिर पैंतीस सौ ना, और इधर आपका कैपिटल ना two lakh forty five thousand five hundred, और इधर आपका क्रेडिटर बेटा कितना, पचास हज़ार। बस आपको क्या करना है, इसे जोड़ देना है और आपका आंसर तैयार हो गया, आपकी बैलेंस शीट बनकर तैयार हो गई। तो मैंने आपसे क्या कहा था कि ये Accounting Equation आप पढ़ लीजिए, आपकी बैलेंस शीट ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी। क्लियर हो गया बेटा? नोट डाउन करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए Accounting Equation में बस इतना ही, ठीक है। अब इसके आगे हम कल आपको बताएंगे। बाकी आप सभी ख्याल रखिए और कोई भी समस्या अगर आपके पास रहे तो आप दिए गए नंबर पे, जो हमारा नंबर दिया गया है उस नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। जय महादेव।